नमस्का दोस्तों, आज मेरे हाथ में ये दो चीजे हैं, एक डिस्पोजल प्लेट और एक ये जिसको डूना कहा जाता है आम बोलचाल की भाशा में जैसे जैसे समय बीटता जाता है, जैसे जैसे आधुनी की करन आता है, नई-नई चीजों का विशकार होता है कई-कई चीजों की जगा जो है, दूसरी चीजे ले लेती हैं, हमारे comfort के हिसाब से, हमारी सुविधाओं के हिसाब से मैं जिस जगा से बिलॉंग करती हूँ, वो बहुत छोटी जगा है और उस जगा में आज भी जब शादियां होती हैं तो नीचे बैट के पतल और डूनों में खाना खाया जाता है, और यकीन मानिये, खाने का स्वाज जो है, वो दूना हो जाता है, जब आप नीचे बैट के पतल और डूने में खाना खाते हैं, वो मज़ा ही अलग है तो आज हम बात करेंगे कि पतल और डूने का बिजनस क्या फल फूल सकता है? क्या ये बिजनस करने से हमें मुनाफ़ा हो सकता है? आज इस वीजियो के जरीए ये बात करेंगे तो कमेंट्स पॉक्स में हमें ढहे सारे मेसेजिज आ रहे थे कि डूने और पतल की बिजनस के बारे में बताईए और डूने और पतल की बात जैसे ही मैंने सुनी तो मुझे तो अपना घर याद आ गया कि आज भी मैं घर जाती हूं साल में एक बार ही जाना होता है तो जब भी जाती हूँ तो मतलब वेट होता है कि किसी की शादी हो नीचे बैठके मैं पतल और डूने में खाना खाऊँ तो इसलिए मैं ये वीडियो खास तोर पर उन लोगों के लिए बना रही हूँ जो इस चीज़ का बिजनस शुरू करना चाहते हैं और यकीन मानिये इस बिजनस के जरीए आप भी अच्छी कमाई कर सकते हैं आज इस वीडियो के जरीए मैं आपको बताने की कोशिश करूँगी कि कितनी मशीने इसमें लगती हैं कितना इसका कॉस्ट आता है कितनी लागत लगेगी और मुनाफ़ा लगभक कितना होगा और कितने अंतराल के बीच में आपका बिजनस फल फूलने लगेगा चलिए सुनते हैं सबसे पहले बात करते हैं मशीनों की और इसी के सासथ आपको पता चल जाएगा कि किस तरप बिजनस के लिए आपको कितने इंवेस्टमेंट की जरूरत होगी दोस्तों दोना पतल बनाने के लिए तीन तरह की मशीने आती हैं मैनुल मशीन, सेमी आटोमेटिक मशीन, फुली आटोमेटिक मशीन मैनुल मशीन को आपको खुद ही चलाना होगा और हाँ इसमें लागत भी काफी कम लगती है और प्रोडक्शन भी कम होता है यानि कि यदि आप घर पर ही छोटा मूटा बिजनस करना चाहते हैं तो ये आपके लिए ठीक रहेगा मार्केट में 7000 से लेकर 20,000 रुपए तक की मैनुल मशीन मौजूद है और इसके साथ ही आप घर में 40,000 से 55,000 में बिजनस शुरू कर सकते हैं अब आती है सेमी आटोमेटिक मशीन की बारी इसमें आपका 70% काम आटोमेटिक हो जाएगा लेकिन 30% आपको खुद ही करना होगा मीडियम लेवल के बिजनस के लिए ये मशीन एकदम परफेक्ट है लेकिन ये भी दो तरह की आती है पहली सिंगल डाय की मशीन और दूसरी डबल डाय की मशीन आपको बता दे सिंगल डाय की मशीन में डबल डाय की मशीन से कम प्रोडक्टिविटी होती है कीमत की बात करें तो इसकी कीमत 30,000 से 50,000 तक है और इस मशीन के साथ आप 80,000 से 1,000,000 के अंदर अपना बिजनस आराम से शुरू कर सकते हैं इसकी खास बात ये है कि इससे आप एक दिन में 12 से 14,000 प्लेट बना सकते हैं और महीने में कम से कम 40,000 से 50,000 कमा सकते हैं और अब आखिर में आती है फुली आटोमेटिक मशीन इसकी प्रोडक्टिविटी सबसे अधिक होती है और ये बड़े स्तर पर बिजनस करने के लिए एक दम पौफेक्ट है ये मशीन एक दिन में 30,000 से 34,000 तक प्लेट बनाती है और इसकी कीमत है लगबग 1,00,000 और इस तर के बिजनस से आप महीने के 70,000 से 80,000 रुपे कमा सकते हैं इस बिजनस के रिजिस्ट्रेशन के बारे में बात करने से पहले रॉव माटिरियल के बारे में बात करते हैं इसका raw material सिर्फ paper होता है जो की market में आसानी से मिल जाता है इसलिए ये business काफी आसानी से किया जा सकता है अब registration की बारी सबसे पहले आप क्षेत्र के नगरपालिका में जाएकर license के लिए apply करें भले ही दोना पतल बनाने एक गैर कानूनी काम नहीं है लेकिन इसके लिए license लेना और production नियंतरन बोर्ट से NOC लेना जरूरी है इसके साथ ही MSME के रूप में एक उद्योग आधार के तहट registration जरूर कराएं इसके लावा business के लिए आपको electricity की जरूरत पड़ेगी और इस कमी को पूरा करने के लिए आपको state electric boat से बिजली की मंजूरी लेनी होगी और फिर आप वहाँ पर professional meter यानी website meter लगवा सकते हैं तो जो भी लोग अपना दोना पतल का business शुरू करना चाहते थे उनके लिए हमने information दे दी है जानकारी दे दी है लेकिन अभी भी आपको लग रहा है एक business शुरू करना चाहता है तो business शुरू करें और उसमें हम आपकी पूरी-पूरी मदद करेंगे कोई सवाल हो कोई भी आशंका हो कोई भी क्वारी हो आप comment box पे जरूर जरूर लिखे वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए हमारे चानल को subscribe कीजिए क्योंकि इस चानल के जरियो और भी नए platforms आपके लिए हम लेकर आ रहे हैं और यूँ ही प्यार हमें अपना देते रहिए तो bell icon का बटन भी जरूर दबाईएगा ताकि notification आप तक पहुंचे फिलहाल मुझे दीजिए इजाजत और हाँ आज आप खाना दोना पतल में ही खाईएगा बाई